हेलो दोस्तों, basic electrical mcq सीरीज में फिर से स्वागत है। आज मैं फिर से कुछ लेके आया हूँ कैपेसिटर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, capacitor is a device used to store electrical energy, vary the resistance, store magnetic energy, dissipate energy. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आप सभी को पता होगा कि कैपेसिटर हमारा इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करता है, ठीक है, और किस फॉर्म में करता है आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, capacitor store which type of energy, kinetic energy, vibrational energy, potential energy या हीट एनर्जी। तो बच्चों ये कैपेसिटर जो हमारा स्टोर करता है एनर्जी किस फॉर्म में होता है, पोटेंशियल एनर्जी। अब पोटेंशियल क्यों कहते हैं, देखिए एक कैपेसिटर ऐसे है, इसके ऊपर चार्जेस एक्यूमुलेट ऐसे हो जाते हैं, पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज, है ना, स्टेशनरी चार्जेस हैं, तो इसलिए हम लोग इसको क्या कहेंगे, पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, capacitor blocks dash after long time. Options हैं alternating current, direct current, both alternating and direct current, neither alternating not direct current. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए कैपेसिटर क्या ब्लॉक करता है after long time, long time कह लीजिए, या यही पूछ सकता है कि स्टेडी स्टेट में, ठीक है। तो ये किसको ब्लॉक कर देता है, डायरेक्ट करंट को। क्यों करता है, देखिए इसका रिएक्टेंस का फॉर्मूला अगर आप देखें तो एक्स इक्वल्स टू होता है one by two pi F C, ठीक है। अब डीसी के लिए फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, जीरो। तो जब फ्रीक्वेंसी यहाँ जीरो पुट करेंगे तो एक्सी को देखेंगे कि ये इनफाइनाइट को टेंड करेगा, यानी इसका जो रिएक्टेंस है वो इनफाइनाइट है, तो यहाँ पे करंट नहीं फ्लो करेगी। और वैसे भी देख सकते हैं कि क्या होता है कि जब हम लोग कैपेसिटर को एक सर्किट से, डीसी सर्किट से मान लिया जोड़े एक स्विच के थ्रू, देखिए ऐसे कुछ, तो जो हम स्विच को ऑन करते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, ये चार्ज होता है हमारा कैपेसिटर जो है इनिशियली डिस्चार्ज था, तो इसमें चार्जिंग होगी, और जब ये फुल चार्ज हो जाता है तो हम कहते हैं कि स्टेडी स्टेट कंडीशन में आ गया है। उसके बाद क्या होता है कि पॉजिटिव वाले, इस बैटरी के पॉजिटिव से जो प्लेट जुड़ी है उस पर पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव वाले पे नेगेटिव चार्ज एक्यूमुलेट हो जाएगा, और यहाँ पे कोई करंट फ्लो नहीं करती है। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए आप इंसुलेटिंग मीडियम रहता है बीच में, तो यहाँ पे कोई कंडक्शन नहीं हो पाता, तो क्या करता है ये करंट को अलाउ नहीं करेगा, तो ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव करता है। तो यहाँ से भी आप समझ सकते हैं कि ये डीसी को ब्लॉक कर देता है। एसी में क्यों करंट फ्लो करती रहती है, देखिए एसी में क्या होता है, ये पोलरिटी आपकी प्लस माइनस जो बैटरी की है ये आपकी चेंज होती रहती है, ठीक है। तो एक बार पॉजिटिव प्लेट ये बनेगा, एक बार पॉजिटिव प्लेट ये बनेगा, ऐसे अल्टरनेट होता रहता है, तो इसलिए वहां पे करंट फ्लो होती रहती है। अगला क्वेश्चन है, why does capacitor block DC signal at steady state. तो देखिए मैंने अभी बता दिया कि क्यों ब्लॉक करता है ये, due to zero frequency of DC signal, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, if a parallel plate capacitor of plate area 2 metre square and plate separation 1 metre store the charge of 1.77 into ten power minus eleven coulomb, what is the voltage across the capacitor. तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन इसका आंसर बहुत छोटा होने वाला है। देखिए क्यों, क्या होता है फॉर्मूला पैरेलल प्लेट के लिए? C equals to epsilon naught A upon D, ठीक है। एक पैरेलल प्लेट का Capacitor है, इसके बीच की सेपरेशन की बात कर लें तो D है और इसके प्लेट का एरिया A है, तो इसका फॉर्मूला ये हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए क्या निकालेंगे हम लोग, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू अगर बात करें तो ये कितनी होती है, 8.85 into ten power minus twelve farad per metre, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग बात कर लें कैपेसिटेंस की वैल्यू, तो एप्सिलॉन नॉट ए की वैल्यू देखिए दिया है 2 मीटर स्क्वायर, तो यहाँ पे हो जाएगा 2 और डिस्टेंस दिया है 1 मीटर, ठीक है। तो ये आ गया 2 एप्सिलॉन नॉट, किसकी वैल्यू, कैपेसिटेंस की वैल्यू। अब हम लोग फार्मूला क्या पढ़ते हैं, Q equals to C V, हमें पता क्या करना है, वोल्टेज, तो V equals to क्या हो जाएगा, देखिए V equals to हो जाएगा Q अपॉन C। अब Q की वैल्यू कितनी गिवन है, 1.77 into ten power minus eleven और C की वैल्यू है 2 एप्सिलॉन नॉट, यानी 2 और एप्सिलॉन नॉट की जगह हम लोग रख दें 8.85 into ten power minus twelve, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लें तो देखेंगे कि V equals to कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा, क्योंकि इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 17.7, और यहाँ से एक डेसिमल हटा देंगे तो इसकी वैल्यू एग्जैक्ट सेम आएगी, तो यहाँ से V equals to आ गया 1 वोल्ट, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, what is the value of capacitance of a capacitor which has a voltage of 4 volt and 16 coulomb of charge. बहुत ही चिंटू क्वेश्चन है, चिंटू क्वेश्चन देख लीजिए, Q equals to C V, C यहाँ दिया है, V यहाँ दिया है, आपसे पूछा क्या है, C की वैल्यू पूछा, सॉरी यहाँ पे Q दिया है और V दिया है, तो C इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, Q अपॉन V। Q की वैल्यू है 16 कूलम और वोल्टेज है 4, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 4 फैरेड, ठीक है, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, for which medium capacitance is high, very important question, ठीक है। ऑप्शंस हैं एयर, माइका, वाटर या मेटल। तो बच्चों किस मटेरियल के लिए सबसे ज्यादा कैपेसिटेंस होगा, देखिए कैपेसिटेंस का फॉर्मूला क्या है, C equals to epsilon naught A upon D। अब देखिए मटेरियल की बात किया है कि कौन सा बीच में मीडियम होगा, तो मीडियम के लिए एप्सिलॉन नॉट जिम्मेदार होगा। अब जिसका एप्सिलॉन की वैल्यू जीरो ज्यादा होगी उसी के लिए हम लोग कहेंगे कि कैपेसिटेंस हाई होगा, ठीक है। अब कैपेसिटेंस किसका हाई हो जाएगा, मेटल का। क्यों? क्योंकि मेटल के लिए एप्सिलॉन की वैल्यू कितनी होती है, इनफाइनाइट होगी, ठीक है। परमिटिविटी बताता है, ये क्या चीज है, परमिटिविटी, ठीक है, परमिटी, परमिटिविटी। अब परमिटिविटी होता क्या है, permittivity is the ability of a material to resist the formation of electric field inside the conductor, ठीक है। तो देखिए मेटल के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है वो कितना होता है, जीरो होता है, तो इसीलिए इसका इनफाइनाइट हो जाएगा परमिएबिलिटी। तो इनफाइनाइट का मतलब बहुत हाई, तो उसका कैपेसिटेंस की वैल्यू भी इनफाइनाइट या कह सकते हैं या बहुत हाई कहेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, which of the following is a passive device, transistor, rectifier, capacitor या vacuum tube. Most important question है बच्चों, मुझे पता है कि 99% लोग इसमें गलत जवाब देने वाले हैं। दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।